सेलिब्रिटीज को फैंस भगवान की तरह पूजते हैं, लेकिन इन रिटर्न ये सेलिब्रिटीज अपने फैंस को देते क्या है? एटीट्यूड, गंदा बिहेवियर और इग्नोरेंस। ऐसा ही कुछ किया है Esha Deol ने। Esha Deol जो हेमा मालिनी और धर्मेंद्र की बेटी है, वो धर्मेंद्र जिन्हें इंडस्ट्री का सबसे हम्बल इंसान कहा जाता है, Esha Deol की एक हरकत देखकर लगा नहीं कि उन्होंने हम्बलनेस अपने पिता से जरा भी ली है। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये वो लोग कह रहे हैं जो Esha Deol की लेटेस्ट वीडियो देख रहे हैं। Esha Deol को रिसेंटली मुंबई में स्पॉट किया गया। Esha Deol अपने कार में बैठी होती है, इसी दौरान एक बुजुर्ग महिला Esha Deol को ब्लेसिंग्स देने आती है। Esha Deol बुजुर्ग महिला से ब्लेसिंग्स लेती है। उसके बाद बुजुर्ग महिला Esha Deol से हाथ मिलाना चाहती है, लेकिन Esha Deol वहां से निकल जाती है बिना हाथ मिलाए। Esha Deol की इसी हरकत से लोग उन पर भड़क उठे हैं और लोगों ने कहा कि हाथ नहीं मिलाई जबकि वो भी एक इंसान ही है। किसी ने कहा कार से उतरने में क्या दिक्कत है, किसी ने कहा इसमें बहुत एटीट्यूड है। वहीं एक और यूजर ने कहा ये इसी कारणों से फ्लॉप रहेगी।
மேடம் நல்லா தமிழ் பேசுறீங்களா? हुआ ना?
ஆச்சு மேடம் பாய் போயிட்டு வாங்க பத்திரம்.
कुछ इस तरीके से लोग Esha Deol की इस हरकत पर भड़के हैं। आपको बता दें कि Esha Deol इंडस्ट्री की वो एक्ट्रेस है जिनका गुस्सा बहुत तेज है और एक बार तो उन्होंने गुस्से में एक्ट्रेस अमृता राव को थप्पड़ तक जड़ दिया था। कहते हैं कि अमृता राव ने Esha Deol के लिए ऐसी बात कह दी जो एशा को पसंद नहीं आई और उन्होंने सबके सामने अमृता को थप्पड़ जड़ा।